Hello, good morning students. So today we are going to start again your chapter 2, Diversity and Discrimination. Okay, हम लोगों ने इस चैप्टर का इंट्रोडक्शन लिया था, उसमें आप लोग समझ चुके होंगे कि किस प्रकार से सोशल एंड पॉलिटिकल जो लाइफ है वो भारतीय इतिहास में Diversity के बारे में आप लोगों ने समझा होगा। और आगे हम फिर से इसको एक्सप्लेन करने वाले हैं। ठीक है बच्चों, तो in this chapter we are going to study different topic like Diversity, है ना। जैसे कि आपको पता है कि there are 8 major religion in the world, every single one is practice in India, है ना। मेजर दुनिया में रिलीजन है वो 8 हैं और वो सभी रिलीजन इंडिया में प्रैक्टिस करते हैं। ठीक है, उन सभी रिलीजन के लोग यहाँ पे रहते हैं। और यहाँ पे more than 1600 languages that are people mother tongue, 1600 के करीब यहाँ भाषाएं बोली जाती हैं। There are more than 100 dance forms हैं, मतलब सैकड़ों डांस फॉर्म हैं। आगे हम लोग इस पे डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो उसके बाद इसमें हम लोगों को देखना है prejudice, we are going to discuss <clears throat> stereotype क्या है, this is also discrimination. इन सभी टर्म्स को हम लोग डिस्कस करने वाले हैं, तो आप बहुत ध्यान से इसको देखेंगे और समझने का प्रयास करेंगे। जो डिस्क्रिमिनेशन है उसका मेनली रीजन क्या है, तो यहाँ 3 पॉइंट नोटिफाई है, देख सकते हैं। रिलीजन भी एक डिस्क्रिमिनेशन का रीजन है, इकोनॉमिक बैकग्राउंड भी है, कास्ट सिस्टम भी है। इस तीनों को भी हम लोग डिस्कस करेंगे। उसके बाद हम लोग लास्ट में आज़ादी के बाद, हमारे देश की आज़ादी के बाद हमारे लीडर ने किस प्रकार से डिस्क्रिमिनेशन को, भेदभाव को ख़त्म करने का प्रयास किया, है ना। सबको संविधान ने इक्वल राइट्स दिए, अनटचेबिलिटी को ख़त्म किया गया, रिस्पेक्ट फॉर Diversity एक भावना आई, India become a secular country कैसे बना, इन सभी बातों पे हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। ठीक है, तो let me move now. तो आइए हम जानते हैं कि हम कितने डाइवर्स हैं। ठीक है, our Diversity. Okay, तो you can see here many things make us what we are. ठीक है, बहुत सारी जो थिंग्स है, है ना, उससे पता चलता है कि हम लोग कैसे हैं, कितने डिस्क्रिमिनेटेड हैं, कितने डाइवर्स हैं, है ना। जैसे our life style, है ना, हमारे लाइफ स्टाइल जो है इससे हमें पता चलता है कि हम कितने डाइवर्स हैं। इंडिया में बहुत सारे लाइफ स्टाइल के लोग रहते हैं, उनके अलग-अलग लाइफ स्टाइल हैं, बहुत सारे रिलीजन्स हैं, बहुत सारे लैंग्वेजेज हैं, बहुत सारे, बहुत अलग तरह के फूड लोग खाते हैं, बहुत अलग-अलग तरह के गेम लोग खेलते हैं, बहुत डिफरेंट टाइप्स से फेस्टिवल लोग मनाते हैं, है ना। तो जैसे मैंने कहा कि बहुत इंडिया में 1600 के करीब भाषाएँ बोली जाती हैं, तो ये भी क्या है, अलग-अलग भाषा, ये भी Diversity है। ठीक है, अलग-अलग कम से कम सैकड़ों डांस फॉर्म हैं। तो ये सभी क्या है, विविधता है। Diversity मीन्स क्या होती है, विविधता। तो हमारा देश इतना बड़ा देश है और इतने तरह-तरह के लोग यहाँ रहते हैं, अलग-अलग धर्मों के लोग रहते हैं, अलग-अलग संप्रदाय के लोग रहते हैं, अलग-अलग, है ना, वेशभूषा रंग रूप के लोग रहते हैं। ठीक है ना, तो यही तो Diversity है और इसी के बारे में हम लोगों को पढ़ना है। क्या ये Diversity ही तो ऐसा नहीं है कहीं डिस्क्रिमिनेशन का कारण? आइए समझते हैं। ठीक है, तो India is a very diverse country in all the above mentioned things. ठीक है, it has 8 of the major religions of the world.
जैसे मैंने कहा कि दुनिया में एट मेजर रिलीजन्स हैं जो इंडिया में प्रैक्टिस की जाती हैं। इतने सभी धर्मों के लोग यहाँ पे रहते हैं। It has more than sixteen hundred languages and more than one hundred dance forms है है ना? तो इन सभी विविधताओं के साथ हम सब लोग एज ए इंडियन हम लोग रहते हैं। ये हम सब सभी का देश है, ठीक है। तो Diversity कुछ आपको समझ में आई होगी। आइए हम लोग आगे बढ़ते हैं। Diversity becomes differences. तो अभी हमने कहा था कि कहीं ये सब Diversity के कारण ही तो कहीं ऐसा नहीं है कि डिस्क्रिमिनेशन और डिफरेंसेज हमारे बीच में जो होते हैं पैदा होते होंगे। आइए देखते हैं। This diversity is not allowed, this diversity is not always celebrated because we feel safe. कहते हैं ना कि जो Diversity है लोग सेलिब्रेट नहीं करते हर समय, क्योंकि इंसानों की फितरत है, है ना, इंसानों की एक समझिए फितरत सी है कि वह सेफ महसूस करता है अपने जैसे, है ना, and secure, safe and secure feel करता है कब? जब वह विथ पीपुल हु लुक, है ना, talk, dress and things like us, है ना। तो मैंने जैसे कहा कि इंसानों की यह एक फितरत है नेचुरल कि वह अपने जैसे दिखने वाले लोगों के साथ, है ना, अपने जैसे बोलने वाले जो लोग भाषा अपने जैसे सेम भाषा जो बोलते हैं उनके साथ रहने में वो कंफर्टेबल महसूस करता है। उसके जैसे दिखने वाले लोग, ठीक है ना, उसके जैसे दिखने वाले लोगों के साथ उसको कंफर्टेबल महसूस होता है, है ना। तो इस प्रकार से वह यदि दूसरे तरह के दिखने वाले लोग उसके साथ होते हैं तो वो उसके साथ कंफर्ट फील नहीं करता है, उनको दूसरे नज़र से देखता है। People also form certain attitudes and opinions about other who are not like them. I hope you understand. जैसे मैंने कहा कि यह इंसानों की फितरत है कि वह अपने जैसे दिखने वाले लोगों के साथ सेफ सिक्योर करता है, है ना, सेफ फील करता है, सिक्योर फील करता है। अपने जैसे भाषा बोलने वाले, अपने जैसे ड्रेस पहनने वाले, अपने जैसे दिखने वाले लोगों के साथ वह सेफ सिक्योर करता है। लेकिन जैसे ही वह दूसरे जैसे दिखने वाले जो लोग हैं, है ना, तो उनको देखता है तो वह एक अलग प्रकार से एटीट्यूड और ओपिनियन उनके बारे में बना लेता है कि ये लोग ठीक नहीं हैं, इनकी भाषा ठीक नहीं है, है ना। उनके बारे में कई प्रकार की ओपिनियन माइंड में बना लेता है पहले ही, जबकि वो जानता नहीं है, है ना। For example, people living in cities form an opinion about people living in village that they are uneducated, है ना, सुपरस्टिशियस, है ना, they do not care their personal hygiene, है ना। जैसे कि वो पहले से, जैसे शहर में रहने वाले लोग, एक एग्जांपल ले लीजिए कि जैसे मैंने अभी तो कहा कि अलग प्रकार से दिखने वाले जो लोग होते हैं उनके लिए हम अलग एक ओपिनियन बना लेते हैं कि ये लोग अच्छे नहीं हैं, इनके डांस फॉर्म अच्छे नहीं हैं, इनकी भाषा अच्छी नहीं है, ये लोग दूसरे जगह के लोग हैं, तो उनसे हम एक दूरी बना बैठते हैं और उनके लिए हम लोग वैसे नहीं सोचते अच्छे, ठीक है ना। तो इसलिए एक एग्जाम्पल यहाँ दिया कि जैसे जो लोग शहर में रहते हैं वह एक ओपिनियन बना लिए गांव के लोगों के बारे में कि वो लोग अनएजुकेटेड होते हैं, है ना, अंधविश्वासी होते हैं, अंधविश्वास में बिलीव करते हैं, ठीक है, अपना वो पर्सनल हाइजीन का केयर नहीं रखते हैं उतना शहर के लोग। तो जो शहर में लोग रहते हैं गांव के लोगों के बारे में अलग-अलग प्रकार से एक ओपिनियन बना लेते हैं, जबकि वह सच्चाई नहीं होती है। तो वही क्या है, प्रीज्यूडिस है, है ना। कोई ओपिनियन बना लेना किसी के बारे में बिना जाने, ठीक है, वही प्रीज्यूडिस है। तो आइए देखते हैं प्रीज्यूडिस के बारे में। बच्चों, you can see here prejudice बना हुआ है, प्री एंड ज्यूडिस, ठीक है। तो प्री मतलब होता है पहले, pre means before, pre means before and judice means फैसला, है ना। यानी कि प्री मीन्स मैंने कहा पहले और ज्यूडिस मीन्स फैसला, यानी पहले ही हम निर्णय ले लें और फैसला कर लें किसी, हम्म, लोगों के बारे में कि ये जो लोग हैं या कोई जो व्यक्ति है, है ना, वो ऐसा है, है ना। तो इसको बोलते हैं नेगेटिव थॉट, नेगेटिव माइंडसेट।
यदि बना लिए, it means to जज something as negative और see it as interior inferior when we think. Inferior means होता है गलत, है ना। इन्फीरियर मतलब जो जैसा वो है नहीं उनके बारे में गलत एक छवि बनाना, inferior. When we think that only one particular way is the best and right way to do things, we end up not respecting other things and people who do things differently, है ना। तो मैं यह समझाने का प्रयास कर रहा हूँ कि प्रेजुडिस मतलब यदि किसी के बारे में हम पहले से ही एक सोच बना लें, हम जो करते हैं वो सही है इस प्रकार से, यदि डिफरेंट तरीके से इसके कोई करता है तो वह ठीक नहीं करता है, वह गलत करता है, ठीक है। उसके बारे में हम डिफरेंट सोच रख लें तो हम क्या करेंगे, उसको हम इज्जत नहीं देंगे, है ना। We end up not respecting other things. तो इस प्रकार से हम दूसरे किसी चीज़ को उस नज़र से नहीं देख पाएंगे, क्योंकि हम अपने आप को सही समझ बैठे हैं और उस पर्टिकुलर व्यक्ति के बारे में हम पहले से ही क्या किए हैं, गलत सोच बैठे हैं कि वह आदमी हमारी भाषा नहीं बोलता है, वो दूसरे तरह से दिखता है, तो वो ये काम मेरे तरीके से नहीं करता है, वो तो वो क्या करता है, गलत काम करता है। तो इस प्रकार से इसको क्या बोलेंगे, प्रिज्यूडिस बोलेंगे। For example, if we think that English is the best language and other languages are not so good, we might not respect other people who speak the different languages, है ना। जैसे एग्जाम्पल में दिया है कि यदि हम सोचते हैं हम इंग्लिश अच्छा बोलते हैं, है ना, जैसे हमारी इंग्लिश अच्छी लैंग्वेज है तो हम सोचते हैं कि इंग्लिश जो है सबसे बेस्ट लैंग्वेज है और दूसरे जो लैंग्वेज है इतने अच्छा नहीं है। तो हम जो इंग्लिश नहीं बोलता है उसके बारे में कुछ अलग धारणा बना लेते हैं कि शायद ये लोग पुअर हैं, शायद ये लोग अनएजुकेटेड हैं, है ना। तो इस प्रकार से जो हम भावना बना लेते हैं किसी अपने भाषा को, जैसे मैंने इंट्रोडक्शन पार्ट में कहा कि नेचर ने इंसान के माइंड में कुछ ऐसा सॉफ्टवेयर फीड कर दिया है जिससे इतने सारे कुछ होने के बावजूद भी उसको अपना हर चीज़ अच्छा लगता है, अपना समाज अच्छा लगता है, अपना धर्म अच्छा लगता है, अपनी भाषा अच्छी लगती है, है ना, अपने लोग अच्छे लगते हैं। और जैसे ही वह दूसरे टाइप के लोगों में जाता है और तो वह दूसरे टाइप के लोगों को गलत नज़र से देखता है और वो समझता है कि ये लोग अपने नहीं हैं। वहीं से शुरू हो जाती है प्रिजुडिस डिस्क्रिमिनेशन, है ना, भेदभाव की बातें। ठीक है, तो जैसे मैंने कहा एग्जाम्पल जैसे कि अंग्रेज़ लोग जो वो खाना खाते हैं तो नाइफ और कांटे से खाते हैं, तो यदि वो समझें कि हमारा जो वे है खाने का वह बहुत अच्छा है, तो वह दूसरे प्रकार से खाने वाले लोगों को अलग दृष्टि से देखते हैं, है ना, कि उनको मानते हैं कि ये लोग काफ़ी जाहिल हैं, ये लोग कांटा और नाइफ से नहीं खाते हैं, ये हाथों से खाते हैं, ये गंदे लोग हैं। यही तो प्रेजुडिस है, ठीक है ना। जैसे ही दूसरे फॉर्म के खाना खाने के वाले लोगों से वो उनके बा उनके माइंड में क्या होता है, प्रिजुडिस आने लगता है, तो उनके बारे में एक अलग विचार बनाने लगते हैं। ठीक है, तो we can be prejudiced about many things, कई सारी चीज़ों को लेकर के हम प्रिजुडिस करते हैं, जैसे कि रिलीजन। ठीक है, जैसे अलग-अलग रिलीजन के लोग दूसरे रिलीजन के लोग के बारे में गलत धारणा बनाते हैं। कलर ऑफ their skin, रंग रूप, गोरे लोग काले लोगों के खिलाफ। रीजन, है ना, क्षेत्र वाइज भी, जैसे आप लोग देखते होंगे कि गांव में भी अलग-अलग रीजन से यदि कोई गेम होता है तो एक रीजन के लोग अपने रीजन को सपोर्ट करते हैं। जैसे इंडिया है, इंडिया यदि कोई गेम प्ले करता है तो यहाँ के सभी लोग अपने प्लेयर चाहे वो अच्छा ना भी हो तो उसको अच्छा कहता है, दूसरे प्लेयर को अच्छा बोलेगा कि नहीं ये जो है हमारे देश के प्लेयर से अच्छे नहीं हैं। तो ये सभी जो मैटर है कि हम प्रिजुडिस करते हैं, उसका रीज़न कई सारी चीज़ें हैं, जैसे कि रिलीजन है, कलर ऑफ द स्किन है, रीजन है, दे कम फ्रॉम, जिस रीजन से वह आता है। जैसे बहुत सारे लोग इंडिया में ही देखो कि बिहार से जो लोग जाते हैं तो कहते हैं अरे यार ये बिहारी है, है ना। कोई रिक्शा चला रहा है तो बोल दें कि अरे ये बिहारी होगा। What do you mean this? तो यह एक धारणा है जो निगेटिव थिंक है, है ना। तो इस प्रकार से दे एक्सेंट दे स्पीक, है ना, अपने अपने बोलने के जो टोन होते हैं, मदर टोन होते हैं। आप देखोगे कि जैसे कि अंग्रेज हैं, तो अंग्रेज जिस प्रकार से इंग्लिश स्पीकिंग करते हैं तो उस प्रकार से हम लोग नहीं करते, है ना। जैसे वह कपड़े पहनते हैं उस प्रकार उनका अपना कपड़ा पहनने का स्टाइल है, अपनी लाइफ स्टाइल है। एट टाइम्स this prejudice, है ना। तो यदि यदि अंग्रेज कोई हिंदी बोलता है तो आपने सुना होगा, बहुत सारी मूवी देखी होगी कि अंग्रेज किस प्रकार से हिंदी बोलते हैं। तो हम लोग सुन <laughs> जब सुनते हैं हिंदी बोलते हुए तो लगता है अरे यार ये क्या बोलेगा हिंदी, है कि नहीं, ये हिंदी क्या बोलेगा, हम्म, ये टूट हिंदी की तो बैंड बजा दे रहा है। तो वो अलग-अलग टोन से बोलता है, है ना। अब हम इंग्लिश बोलते हैं तो इंग्लिश मैन जो हैं वो सोचें कि अरे यार ये इंडियन स्पीकिंग इंग्लिश और हमारा मदर टोन अलग होता है। तो इस प्रकार से at times they prejudice become so strong, और जब वही प्रीजुडिस हमारे अंदर की भावनाएँ इतनी मजबूत हो जाए, है ना, इतनी मजबूत हो जाए that we don't want to have friendship, तो हम उस प्रकार के लोगों के साथ फ्रेंडशिप नहीं करेंगे। यार यार ये तो ऐसे लोग हैं, इनके साथ कौन दोस्ती करेगा। With those people and we can act in hurtful way. तो यदि हमारी जो प्रीजुडिस है वो बहुत स्ट्रांग हो जाए, उनके प्रति जो हमारे अंदर जो गलत भावनाएँ हैं स्ट्रांग हो जाए, तो उनके साथ हम फ्रेंडशिप नहीं करेंगे। वैसे लोगों के साथ जो हमारे जैसे लोग नहीं हों, तो उनके साथ हम क्या करेंगे, हार्टफुल तरीके से काम करेंगे, जो कि सही नहीं है बच्चों। ठीक है, तो यही तो हम लोग समझने के लिए इस चैप्टर को पढ़ रहे हैं, ताकि हमारे देश से जो भेदभाव है जो इसको ख़त्म किया जा सके, है ना। बच्चे बचपन से एजुकेट होंगे और समझेंगे कि प्रिजुडिस क्या है, स्टीरियोटाइप क्या है, डिस्क्रिमिनेशन क्या है, तो उनके लाइफ में आगे इस प्रकार की वो भावनाएँ नहीं रखेंगे। तो देखिए ये सारे जो लोग हैं अलग-अलग ग्रुप के, अलग-अलग तरह के दिखने वाले, अलग तरह के वेशभूषा वाले, अलग तरह के रंग रूप वाले जो लोग हैं, कोई काला है, कोई गोरा है, तो काले लोगों के प्रति हमारे मन में ऐसा हो जाए कि वो क्या है, सही नहीं है। वो काले जो लोग होते हैं वो बेवकूफ़ होते हैं, है ना। जो काले लोग होते हैं वो अनएजुकेटेड होते हैं, या जो काले लोग होते हैं वो उनकी लाइफ स्टाइल सही नहीं होती है, वो गलत तरीके से रहते हैं। हम जो रहते हैं सही तरीके से रहते हैं। तो इस प्रकार की थिंकिंग जो है ये स्टीरियोटाइप है, ठीक है। कोई जो है सबकी अलग अलग वेशभूषा है, कपड़े पहनने की स्टाइल अलग है। तो यही सभी चीज़ जो है ना स्टीरियोटाइप को क्रिएट करता है। तो देखें क्रिएटिंग स्टीरियोटाइप, जैसे हमने प्रीजुडिस को पढ़ा तो इसके लार्ज रूप को हम लोग स्टीरियोटाइप कहते हैं, है ना। जैसे प्रीजुडिस किसी एक के बारे में हमने ख्याल बनाया, जैसे मान लीजिए कि क्लास में एक लड़का है मनीष, ठीक है, तो मनीष स्कूल आता है, पिछले बेंच पे बैठता है, है ना, इधर उधर की बातें करता है, टीचर को ध्यान से नहीं सुनता है। अब यदि टीचर उसके बारे में पहले से गलत ना, अरे ये तो ऐसे ही है, इसको पढ़ने लिखने का काम नहीं है, ये बदमाशी करता है, ये पहले ही उसके माइंड में मनीष के बारे में गलत जो थॉट्स हैं, गलत थिंकिंग, जिसको नेगेटिव थिंकिंग यदि टीचर बना ले तो वह क्या कर रहा है, उस बच्चे मनीष के खिलाफ प्रीजुडिस का शिकार है, ठीक है। उसको फिर वह गलत तरीके से देखेगा। तो यदि यही लार्ज स्केल पे होने लगे, when we fix people into one image, जब हम लार्ज नंबर ऑफ पीपल को, है ना, या किसी लार्ज ग्रुप ऑफ लोगों को, है ना, ग्रुप ऑफ पीपल को एक ही इमेज में फिक्स कर बैठते हैं। जैसे हम जो मुस्लिम हैं वो किसी दूसरे रिलीजन के लोगों को किसी एक फ्रेम में फिक्स कर लें कि ये लोग जो होते हैं ये काफ़ी कट्टर होते हैं, है ना। तो यह क्या है? स्टीरियोटाइप है। ये लोगों का रिलीजन सही नहीं है, इन लोगों का वेशभूषा सही नहीं है, इन लोगों का रहने का ढंग सही नहीं है। यदि हम किसी मास लोगों के बारे में ऐसा एक इमेज फिक्स कर लेते हैं तो इसी को स्टीरियोटाइप कहते हैं। ठीक है। तो when we fix people into one image we create a stereotype. For example, when people say that those who belongs to particular country, religion, race, etc. are stingy, lazy, criminal, dumb, they are using stereotypes. तब वो क्या कर रहा होता है? स्टीरियोटाइप कर रहा होता है उस खास रिलीजन, रेस, है ना, उस कंट्री के लोगों को। जैसे ए, कोई ये कहे कि अरे यार जो चाइना के जो लोग होते हैं वो काफ़ी लेजी होते हैं, है ना। तो यह क्या है? उस कंट्री के हर लोगों को हमने जज कर लिया पहले से, वह हर व्यक्ति को हमने उस फ्रेम में फिक्स कर लिया, जो मेहनती है उसको भी हम लेजी कह रहे हैं। जैसे कि आपको पता है कि हर एक व्यक्ति क्या है, यूनिक होता है बच्चों। हर एक व्यक्ति में अलग प्रकार की क्वालिटी होती है, हर एक इंसान दूसरे इंसान से यूनिक होता है। लेकिन हमने यहाँ क्या किया कि country wise, religion wise, race wise लोगों को एक ही फ्रेम में फिक्स कर लिया कि ये लोग ऐसे होते हैं, इस धर्म के लोग ऐसे होते हैं, है ना, इस कंट्री के लोग ऐसे होते हैं। तो हम क्या कर रहे हैं? स्टीरियोटाइप्स कर रहे हैं। ठीक है। Stereotypes stop us for looking at each person as a unique individual with his her different quality. They fit a large number of people, है कि नहीं? तो इस प्रकार से यदि हम लोग किसी बड़े स्तर पे, किसी रिलीजन, रेस, कंट्री के लेवल पे किसी लोगों को हम लोग एक मन में बैठा लेते हैं कि यहाँ के लोग, तो जैसे हम कोई इमेज फिक्स कर लें कि जो पाकिस्तान के लोग हैं अधिकतर उग्रवादी होते हैं, तो ये क्या है? पाकिस्तान के लोग ए, लोगों के बारे में हमने गलत इंटरप्रेट कर लिया, है ना। पाकिस्तान के लोगों के बारे में हमने गलत सोच लिया। This is called stereotype. वहाँ के सभी लोग ऐसे नहीं हैं, वहाँ के लोग अमन पसंद लोग हैं, वहाँ के हर लोग क्रिमिनल नहीं है, वहाँ के हर लोग आतंकवादी नहीं हैं, तो वो उन लोगों को हम हर्ट पहुँचा रहे हैं जो लोग बेचारे ईमानदार हैं, जो लोग चाहते हैं शांति और प्रेम से रहना, उनके बारे में भी हम गलत सोच रहे होते हैं। यदि वो भी सामने दिखें तो कहेंगे कि अरे यार ये तो बहुत ख़राब लोग हैं, पाकिस्तान के हैं या चाइना के हैं या इंग्लैंड के हैं, ये तो बहुत ख़राब लोग हैं, दुनिया पे इन लोगों ने राज किया, ये लोग लूटने वाले लोग हैं। तो इस प्रकार से यदि कोई इमेज क्रिएट कर लेते हैं किसी खास रिलीजन, रेस एंड कंट्री के लोगों के बारे में, that is called stereotype. Okay बच्चों, आगे बढ़ते हैं। तो how the average American see the world map community. तो देश में अलग-अलग कंट्री को अलग-अलग प्रकार से लोग देखता है कि कोई कंट्री जो है मुस्लिम कंट्री है, कोई क्रिश्चियनिटी कहीं पे है, कहीं पे कुछ है, कहीं पे कुछ है। तो इस प्रकार से यदि हम स्टीरियोटाइप इमेज फिक्स करते हैं तो दैट इज कॉल्ड स्टीरियोटाइप. आइए देखते हैं नेक्स्ट टॉपिक क्या है, इनइक्वालिटी एंड डिस्क्रिमिनेशन। ठीक है बच्चों, तो पहले हम इनइक्वालिटी को देखते हैं। ठीक है, तो इनइक्वालिटी में देखें तो ये इनइक्वालिटी जो है इक्वल से बना है, है कि नहीं? जैसे देखिए यहाँ इक्वल, ठीक है, इक्वल का मतलब क्या होता है? बराबर, है ना। इक्वल से क्या बना है? इक्वलिटी यानी समानता, बराबरी। इसी में इन जोड़ दिया गया तो क्या हो गया? इनइक्वलिटी यानी असमानता, मतलब कोई बराबरी नहीं, है ना। तो इस प्रकार से आप समझे इनइक्वलिटी को। तो आइए अब देखते हैं discrimination. Discrimination happens when people act on their prejudices and stereotypes. For example कह रहे हैं कि जैसे ही डिस्क्रिमिनेशन कब शुरू हो जाता है, तो जब हम किसी पर्टिकुलर व्यक्ति के बारे में हम पहले से कोई गलत इमेज बना रहे, बना चुके होते हैं और उस इमेज के अकॉर्डिंग यदि हम एक्ट करते हैं तो वह उस आदमी के साथ भेदभाव और डिस्क्रिमिनेशन कहलाने लगता है, है ना। वही डिस्क्रिमिनेशन हो जाता है, भेदभाव हो जाता है, ठीक है। जैसे when you stop them from living somewhere, taking jobs और stop them for taking part in certain activities, है ना। तो इस प्रकार से यदि हम किसी के खिलाफ काम करते हैं, यदि कोई डिफरेंट रेस के लोग हैं, किसी डिफरेंट तरह के दिखने वाले लोग हैं, और यदि वो हमारे यहाँ काम करने आते हैं, उनको हम काम नहीं देते हैं कि अरे यह तो दूसरे तरह के दिखने वाले लोग हैं, ये अलग भाषा बोलने वाले लोग हैं, ये अलग प्रकार के माइंडसेट के लोग हैं, इनको मैं यहाँ रूम नहीं दूंगा, यहाँ कमरा नहीं दूंगा रहने के लिए, इनको जॉब यहाँ नहीं मिलेगी। तो यही क्या है, डिस्क्रिमिनेशन है, उनके साथ भेदभाव है, ठीक है। तो it can happen because of several reason. और ये ऐसा क्यों होता है? क्योंकि different religion, different caste, different language, different region के जो लोग हैं वह इंडिया से बिलोंग करते हैं, ठीक है। तो यह डिस्क्रिमिनेशन है। I hope आप समझे होंगे डिस्क्रिमिनेशन को। तो इस प्रकार से अलग-अलग किसी भी पीपुल और किसी भी कम्युनिटी के लोगों के बारे में कोई एक धारणा बना लेना, है ना, कि इस कम्युनिटी के लोग, इस रिलीजन के लोग, इस कंट्री के लोग ऐसे होते हैं, एक इमेज में बांधना, वही उनके साथ डिस्क्रिमिनेशन का भाव उत्पन्न कर देता है हमारे दिमाग में। और जब हम उस पर काम करने लगते हैं तो उसका असर समाज पे दिखाई देने लगता है। तो यह एक अन्याय होता है उस समाज के साथ। जैसे आप देख सकते हैं कि किस प्रकार से कास्ट भी डिस्क्रिमिनेशन का कारण बन जाता है, है ना। जातीय भेदभाव पर एफआईआर दर्ज हुआ, शिक्षक हटाए गए, ये कौन स्कूल है, इसमें नहीं टूटी जाति की दीवार, ये पेपर में भी आते रहता है। तो ये बच्चों इसलिए ये पेपर में आता है क्योंकि हमारे देश में इक्वलिटी है, संविधान सबको इक्वल राइट दिया हुआ है। We as a Indian we live as brother and sister, है ना। हम सबका देश है, इन सभी लोगों का देश है, इन सभी लोगों ने इस देश को बनाया है मिलके। तो इन सब के साथ हमको भेदभाव नहीं करना चाहिए। यदि उनके बारे में हम गलत सोचते हैं तो हम जब काम करेंगे तो उनके खिलाफ काम करेंगे, उनके साथ रहना पसंद नहीं करेंगे। तो यही भेदभाव है। यदि दूर के कोई लोग आता है, वो अलग धर्म का है और हमारे पास यदि रूम लेने आता है तो उसको रूम हम देना नहीं चाहेंगे कि ये, ये दूसरे धर्म के लोग हैं, ये खाने पीने रहने का इनका ढंग सही नहीं है, मैं इनको रूम नहीं दूंगा। तो इस प्रकार से भेदभाव बढ़ता है। ठीक है बच्चों, तो ये हर जगह हर स्टेट के लोग डिफरेंट है, हर स्टेट के लोग एक दूसरे के स्टेट में जाते हैं, रहते हैं, बिजनेस करते हैं, काम करते हैं, मजदूरी करते हैं। ठीक है, तो डिस्क्रिमिनेशन जो है जेंडर वाइज भी है। किसी मैन की सैलरी अधिक होती है किसी वुमेन से ना। तो ये सभी क्या है कि एक ख़ास इमेज में वुमेन को हमने बांध लिया कि वुमेन जो होती हैं वो मैन से अच्छे काम नहीं कर सकती, तो उनको पेमेंट कम दिया जाना चाहिए। तो ये जो स्केल है ये गलत स्केल है, हमने किसी खास ग्रुप को गलत चश्मे से देखा, ठीक है ना। तो ये सब भेदभाव हैं। और समाज में अमीर लोग हैं, गरीब लोग हैं, है ना। अमीर लोग गरीब को अलग नज़र से देखें, जबकि उनके अंदर भी टैलेंट है, उनको मौका मिले तो आगे निकल सकते हैं। और ये सोच लेना कि ये लोग घटिया होते हैं, ठीक है, इनके पास दिमाग नहीं होता। तो इस प्रकार से इसको ही हम लोग क्या बोलते हैं, प्रिजुडिस, स्टीरियोटाइप। और जब प्रिजुडिस और स्टीरियोटाइप पे हम काम करते हैं तो उसी को डिस्क्रिमिनेशन कहते हैं। तो इनइक्वालिटी में देखिए, this happens due to differences wealth of people. People who are poor do not have resources to meet their basic needs of food, clothing and shelter. जो लोग गरीब होते हैं उनको न ढंग से खाने का होता है, न कपड़े ढंग का पहनने का होता है, न उनको घर होता है ढंग से रहने का। They experience discrimination in office, उनके साथ ऑफिस में डिस्क्रिमिनेशन होता है, हॉस्पिटल में वो लोग जाते हैं उनके साथ भेदभाव होता है, स्कूल में उनके बच्चों के साथ भेदभाव होता है। Treated very badly. Some people may experiences both kind discrimination, कुछ लोग के साथ दोनों प्रकार से डिस्क्रिमिनेशन होता है, है ना। Are poor and they belongs to group whose culture is different, है ना। तो इस प्रकार से जो गरीब लोग हैं, जो अमीर लोग होते हैं वो बहुत रिहायशी बंगलों में रहते हैं, ठीक है। उनका रहने का लाइफ स्टाइल जो है उनका काफ़ी डिफरेंट होता है। ठीक है, तो इस प्रकार से हम किसी दूसरे तरह के लोगों के बारे में गलत धारणा बनाना ही और उस धारणा के के बेस पे काम करना ही भेदभाव को उत्पन्न करता है। ठीक है, तो जो लोगों को मैंने कहा गरीब लोग कहीं किसी को रहने का नहीं है, ठीक है, किसी को रहने का घर नहीं है, किसी को खाने का भोजन नहीं है। इस प्रकार से यदि हम किसी के बारे में काम करते हैं तो उसी को हम प्रिजुडिस और स्टीरियोटाइप के बेस पे यदि हम एक्ट करते हैं उसको हम लोग डिस्क्रिमिनेशन कहते हैं। ठीक है, जैसे आदिवासी लोग हैं, आदिवासी लोग हैं, आदिवासी होना और उसमें भी औरत होना, ये दोनों क्या है, एक समाज में बहुत कठिन स्थिति होती है। तो इस प्रकार से जैसे देहात में लोग रहते हैं उनके साथ भेदभाव होता है। ठीक है, तो यह एक सिचुएशन हमारे देश में है और इसको हमारे संविधान ने क्या किया है, प्रिजुडिस और डिस्क्रिमिनेशन को ख़त्म करने के लिए हमारे संविधान में सभी लोगों को फंडामेंटल राइट दिया है कि we all are equal before the law. A common stereotype about Muslim, जैसे कि मुस्लिम के बारे में, मुस्लिम धर्म के लोगों के बारे में कि एक कॉमन, एक सामान्य स्टीरियोटाइप क्रिएट कर लेते हैं कि एक common stereotype about Muslim is that they are not interested in educating girls, however the main reason behind this poverty, है ना, कि जो मुस्लिम लोग होते हैं अपने बच्चियों को एजुकेट नहीं करना चाहते हैं, जबकि रीज़न क्या है कि गरीबी रीज़न है। जब भी कभी सरकार ने इस पे काम किया है तो मुस्लिम समाज के लोग बढ़ चढ़ के सामने आए हैं अपने बच्चियों के एजुकेशन के लिए। बहुत सारी ऐसी फैमिली सामने आई है। तो यहाँ सोर्सेज नहीं है, इतनी गरीबी है, है ना, वो रीज़न है। तो इस प्रकार से जो हम लोग धारणा बनाते हैं और उस पे काम करते हैं वही, वहीं से स्टार्ट होता है भेदभाव। ठीक है बच्चों, तो आप लोग इंट्रोडक्शन का जो पार्ट हमने दिया था उसको ध्यान से देख लीजिएगा। अब यहाँ से हम लोग आगे नेक्स्ट वीडियो में करेंगे स्टडी।
और जो इंट्रोडक्शन का पार्ट है और ये पार्ट ढंग से एक बार ज़रूर देखेंगे और समझेंगे। फिर हम लोग इससे आगे हम लोग इस चैप्टर को आज़ादी के बाद हमारे देश को किस प्रकार से लोगों को इक्वल राइट दिया गया, हमारे लीडर्स जो थे किस प्रकार से सभी लोगों को एक समान प्लेटफॉर्म पे लाने का प्रयास किए, तो इसके बारे में हम लोग नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। तब तक के लिए बहुत बहुत।